तो दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले हैं, H beam और I beam के में क्या फर्क होता है, इसके फह्चान कैसे करते हैं। तो दोस्तो पहले जान लेते हैं, beam के उज़ कहा होता है। दोस्तो beam के उज़ बड़े ब्रिज बनाने में और company के structure बनाने में उज़ कियाता है, जिसमें दोस्तों बड़े बड़े टैंक से बड़े बड़े मसीने प्लेट फार्म वगएरे रखे जाते हैं ही बीम का यूज दोस्तों हैवी इस्ट्रक्चर में किया जाता है जबकि आई बीम का यूज दोस्तों लाइट इस्ट्रक्चर में किया जाता है पहले दोस्तों इसके section view जैसे कि दोस्तों H beam का section view है वह alphabet H की तरह दिखता है जबकि I beam का section view हो जो दोस्तों वह alphabet I की तरह दिखता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं दूसरा दोस्तों इसका edge, edge की पहचान से हम समझ सकते हैं जैसे कि दोस्तों H beam का edge जो होता है दोस्तों यह state होता है और I beam का edge जो होता है दोस्तों यह taper होता है ठीक दोस्तों और तीसरा तरीका है दोस्तों इसके measurement से इसके Dimensions लेकर हम पता कर सकते हैं कि कौन सा हमारा H beam है है और क्वा इभीब है तो दोस्तों आइभीम के WAP का साइज उसके Fling के साइज से दोगना होता है जैसे कि 100 लाइवाम इंट्व 50 लाइवाम सक्षाइब कुछ वहरंगी टो sbm क क्या होता दोस्तो sbm का flange और web शेम साइज होता है flange का भी व वेब का भी साइज सेम होता है जैसरी कि 100 x 200 200, 200 बेंटो 200 200 फ्लेंज का भी होगा और आपका वेब का भी 200 ही होगा इसका साइज ठीक दोस्तों दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लिए वीडियो को लाइक करें सेरे करें और चैनल को सब्सक्राइब टें थैंक्स पर वाचिंग